Hello students, welcome back to my channel, your channel Puneet Sir Ki Pathshala. और आज बात करने जा रहे हैं class 8 RS Aggarwal solution chapter number 2 exponent exercise 2B का क्वेश्चन नंबर 4 और क्वेश्चन नंबर 5। मेरे ख्याल से हमने यही तो लोड किए हैं इन दोनों क्वेश्चनों को, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर 4 की बात करेंगे और क्वेश्चन नंबर 5 की बात करेंगे स्टैंडर्ड फॉर्म की, ठीक है। इस वाले क्वेश्चन में ध्यान से देखो क्या करना है। क्वेश्चन है mass of earth is 5.97, वैसे तो 6 into ten to the power 24 round off करके लिया जाता है, लेकिन इन्होंने यहां लिया 5.97 into ten to the power six, ten to the power 24 and mass of moon is 7.35 into ten to the power 22 KG में है दोनों। इन दोनों को ऐड करना है तो टोटल मास क्या हो जाएगा जरा बताओ सर। जो टोटल मास होगा वो हो जाएगा 5.97 into 10 to the power 24 added to 7.35 into 10 to the power 22। और ये जो पूरा आंसर आएगा वो काय में आएगा मेरे प्यारे दुलारे बच्चों, केजी में आएगा। दोनों ही स्टैंडर्ड फॉर्म में लिखे हैं, बहुत सिंपल है। अब अगर मैं देखूं तो यहां पर 10 की पावर 24 है, यहां पर 10 की पावर 22 है। इसको ऐड कैसे करें सर, समझ में नहीं आ रहा। तो क्या हम इसको पहले कन्वर्ट करेंगे इनटू नॉर्मल फॉर्म, फिर हम इसको ऐड करेंगे, फिर स्टैंडर्ड फॉर्म? अरे भैया उस लफड़े में मत पड़ना, वो पचड़ा बहुत ज्यादा महंगा पड़ेगा आपको। आपको करना क्या वो सुनो, यहां पर से और यहां से कितने 10 कॉमन आ रहे हैं। यहां 10 की पावर 24 10 है और यहां 10 की पावर 22 है। मतलब अगर मैं कहूं, मैंने कहा कि यहां पर 1000 प्लस 100 अगर मैं करूं तो मैं इन दोनों में से कितने कॉमन ले सकता हूं सर? मैं दो कॉमन ले सकता हूं और यहां बचेगा 10 और यहां कुछ नहीं बचेगा, तो क्या हुआ 1, ये हो जाएगा 11, 11 इंटू 100 कितना हो जाएगा 1100। आप करके देखें, ये भी वही आंसर आएगा। देखो कैसे 1100, 1100। तो कॉमन लेके आप यहां पर एडिशन करेंगे, ठीक है। तो कैसे लेंगे, दोनों में से जो भी कॉमन आएगा वो आएगा दोनों में जो सबसे कम है, सॉरी 22 है 24 है, तो 22 कॉमन आ जाएगा। तो 10 की पावर 22 कॉमन बचा कितना 5.97, और यहां 22 कॉमन होगा तो 2 बचे, प्लस यहां पर कुछ नहीं तो 1 बचा, और इंटू हो गया 1 7.35 से, तो बचा 7.35। अब 10 की पावर 22 आ गया है, अब इसको 100 कर दो तो यह आ जाएगा 5.97 इंटू 100 प्लस 7.35। अब बॉडमास लगा दो और पहले मल्टीप्लाई कर दो, या फिर आप इसको नॉर्मल फॉर्म में लिखोगे तो क्या करोगे, टेन की पावर टू, टू है तो यहां पर इस डायरेक्शन में शिफ्ट हो जाएगा, तो हो जाएगा एक और ये दो, तो हो जाएगा five, five hundred and ninety seven. Hundred से मल्टीप्लाई करोगे तो भी वही आएगा, तो आएगा टेन की power twenty two into five hundred and ninety seven added to seven point three five, और बस अब इन दोनों को नॉर्मल एडिशन करके इसको मल्टीप्लाई कर देना, तो ये आएगा हमारे पास फाइव हंड्रेड एंड नाइन्टी सेवन, और हम करेंगे अब इसके बाद ही पॉइंट है तो पॉइंट जीरो जीरो जो भी है, फिर सेवन के बाद पॉइंट है तो पॉइंट मिलाएंगे, इसके पहले लिखा हुआ सेवन, इसके बाद लिखा हुआ thirty five, sorry three point, point three five, ठीक है। अब इन दोनों को क्या कर देंगे, ऐड कर देंगे, प्लस कर देंगे तो कितना आ जाएगा जरा बताओ, थ्री फाइव तो यहाँ आ गया पॉइंट, फिर ये फोर सेवन सेवन फोर्टीन, फिर हो गया ये, और ये हो गया सिक्स जीरो फोर, तो ये आ जाएगा six zero four point three five, तो आएगा six zero four point three five multiplied by ten to the power twenty two K G. अब इसको स्टैंडर्ड फॉर्म में करने के लिए क्या करो, दो बार खसका दो, एक दो, तो आएगा six point zero four in, three five into ten to the power, दो बार खसकाया ये, और ये ऑलरेडी बाईस बार खसका हुआ था, और ये टू प्लस ट्वेंटी टू कितना हो गया ट्वेंटी फोर, आंसर आएगा six point zero four three five into ten to the power twenty four K G is your answer, the total mass of earth and moon. ऐसे ही सॉल्व करना है और ज्यादा टेंशन वाली बात नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, और यहां पर अब हम स्टैंडर्ड फॉर्म में आगे बढ़ गए हैं। अब हम इसके पहले हम क्या मल्टीप्लीकेशन वाले जो बड़े नंबर थे उनको स्टैंडर्ड फॉर्म में कन्वर्ट कर रहे थे, अब हमारे पास छोटे नंबर्स हैं। देखो कैसे बहुत छोटा है, zero point zero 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 six, यही है हमारे पास नंबर। पॉइंट किधर खसकेगा सर, इस डायरेक्शन में लेफ्ट टू राइट तो माइनस लगेगा। कितनी बार, एक दो तीन चार, यानी six point zero into ten to the power, कितनी बार खसका है, चार बार खसका है और माइनस का लग जाएगा। So this is how to convert this these type of number into standard form. Clear? Next यहां पर देखो एक दो तीन चार पांच छह सात, सेवन बार खसकाना है तो eight point three into ten to the power, sir eight point three है, eight point three into ten to the power minus का सेवन। यहां one two three four five six seven eight, तो आएगा five point three four into ten to the power minus eight. One two three, तो आएगा two point seven into ten to the power minus three. ये आएगा one two three four five six, one point six five into ten to the power minus six, छह बार कट खसका। One two three four five six seven eight nine, six point eight nine into ten to the power nine यानी minus nine. So this is how to convert these number into standard form. ये मैं पहले भी करवा चुका हूं, इसके पहले दो लेक्चर जो बनाए थे उसमें स्टैंडर्ड फॉर्म का पूरा रिप्रेजेंटेशन था। What is standard form? A number which can be represented in the form of m into ten to the power n, जहां m की वैल्यू जो है वो वन या वन से बड़ी होना चाहिए और टेन से छोटी होना चाहिए, ठीक है। तो ये और सॉरी ये n है, टेन की पावर n, और n जो है वो इंटीजर होना चाहिए। तो देखो आप मैंने देखो ये जो नंबर है सिक्स, वन और टेन के बीच में है, वन और टेन के बीच में, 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 और ये भी वन और टेन के बीच में है। यहाँ पर ये इंटीजर है minus four, minus seven, minus eight, minus three, minus six, minus nine. तो स्टैंडर्ड फॉर्म का मतलब होता है to represent a number in this form, m into, to represent a number in this form that is m into ten to the power n, जहां m की वैल्यू बड़ी या बराबर हो वन के और टेन से छोटी हो, ये कंडीशन लगेगी, और n should be any integer. Clear? बहुत बढ़िया। इसके बाद कुछ भी नहीं है हमारे पास, तो बस इस लेक्चर में इतना ही। आई होप आपको लेक्चर समझ में आ गया। लेक्चर समझ में आ गया तो पसंद आ गया, पसंद आ गया तो लाइक कर दो, चैनल में तो सब्सक्राइब कर दो, उसको टेन की पावर ट्वेंटी ट्वेंटी फोर कर दो, कोशिश तो यही है मेरी। अब देखो पैसा कमाना इज नॉट इंपॉर्टेंट, ऐसा नहीं है कि यूट्यूब से अर्निंग नहीं होती है, होती है अर्निंग, बट मेरा मेन मोटिव है आप लोगों को अच्छे से पढ़ाना और आप लोगों को इन्फ्लुएंस करना, आपके फ्यूचर को कुछ अच्छे पॉजिटिव वे में परिवर्तित करना, यही मेरा मेन मोटिव है और कुछ भी नहीं। मिलते हैं अगली क्लास में, तब तक के लिए पढ़ते रहो, बढ़ते रहो, देखते रहो Puneet Sir Ki Pathshala। जय हिंद।